नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल रीडिंग लावर्स पर दोस्तों अगर आप मारे चैनल पर पहले बार आए हैं तो मारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और साथ में बैल वाल आइकोन को दबाना नहीं भूलें जिससे आपको मारे आने वाली वीडियो की नोटिक्रेशन मिलती रहेगी नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल रीडिंग लावर्स पर दोस्तों इस वीडियो में हम करेंगे कंप्यूटर से समंदित महतब पूर परसनों को जो आपके आगे आने वाले एक्जाम के लिए महतब पूर आएंगे और दोस्तों यह जो हमारी 2000 परसनों की सीरीज चरही है जिसमें आज हम एकाउंट से 100 प्लस कोश्चन करेंगे तो ज दोस्तों को बने रहेगा हमारा फर्स्ट कोश्चन है जब हम कोई प्रस्तों या सलाइड तियार करते हैं तो पौईट विंडो व्यू प्रतरशित करते हैं जिसमें विंडो के तीन भाग होते हैं तो यह मैसिक कौन सी होती है यहां पर जो राइट एंचर आप्शन पोर रह जो है यह परदस्क्रे करते जिसमें इंड़क तीन भाग होते हैं नेक्स्ट रहेगा सी प्लस प्लस प्रोग्राम को एक्स्क्यूट करने के लिए इन में से कौन सी कमांड का प्रियोग किया जाता है तो यहां पर जो राइट अंसर ओप्शन ए रहेगा तो हम कंट्रोल प्लस अगर हम दबाएंगे तो यह जो है सी प्लस प्लस प्रोग्राम को एक्स्क्यूट करने के लिए इस कमांड का प्रियोग किया जाता है नेक्स्ट कोशन हैगा पावर पॉइंट में रंग की जगा हम टेक्च्चर भी जाइस्तमाल कर सकते हैं तो प्लिक करके तो हम इसमें से क स्टेक्स्ट्चर मिजाकर या अलग अलग टेक्स्ट्चर का इस्तवाल कर सकते हैं रंग की जग में अंगे कम्प्यूत वं तो यह आप पर कम्प्यों पर को कॉंड़ के वीच ट्रांसलेटर का कारिया करते हैं एक्सपेंशन स्लोट के दवारा । नेट्स कोशन है मेसेंजरन मेल्बोक्स इन रहें। तो यहाँ पर जो मेसेंजनर जो यह मेल बोक्स है इनमें से किसमें उपलवद होता है यहाँ पर जो राइटन से रहा यह ओप्षन 5 रहेगा एक और 2 तो यहाँ पर मेसेंजनर मेल बोक्स और मेसेज जो बोक्स होता है इसमें जहें उपलवद होता है नेस्ट कोशन रहेगा वह है प्रोग्राम जो कंप्यूटर को निद्य देता है कि प्रकार डाटा प्रोशेस किया जाए और अवस्चक सुचना जनित की जाए तो ये क्या कहलाते हैं यहाँ पर जो राइट अंसर है ये ओप्शन टू रहेगा सौफ्ट्वेर तो इनको जो है सौफ्ट्वेर का जाता है ये जो कंप्यूटर को निद्य देते हैं कि कि जो डाटा इसे प्रोशेस किया जाए और आवस्चक सुचना जनित की जाए नेस्ट कोशन है टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग से तात्परिया तो यहां पर जो टेक्स्ट जो होता है इसकी फॉर्मेटिंग से क्या तात्परिया होता है यहां पर जो हमारा राइचन सरा है या उप्शन फॉर हो हैगा एक, दो, तीन अथार्थ ये सभी लाइन स्पेसिंग, टेक्स्ट स्पेसिंग और मार्जिन स्पेसिंग नेक्स कुछन है निमन में से किस्विती के द्वारा टेक्स्ट को विभिन, रंगो, आकारो, वैप्रकारो में आकर्शित बनाए जाता है तो यहाँ पर जो राइट अंसर है, यह ओप्शन 5 रहेगा, एक और दो, दोनो वर्ड आर्ट से और जो ड्राइंग टूल है, इसके द्वारा जो हम टेक्स्ट को विभिन, रंग, आकारो, वर प्रकारो में आकर्शित बना सकते है नेक्स्ट रहेगा, सेल तो यहाँ पर जो सेल जो देगा है, यह प्रोग्रामी में फाइल को बनाने के लिए, इन में से कौन सी जो कमांड है, जिसका प्रियोग किया जाता है, तो इसके लिए हम create file name का sorry, इसके लिए cat और title name का प्रियोग करते हैं, तो यहाँ पर जो right answer है, यह option 3 रहेगा, next रहेगा, html के दवारा coding करके बनाएंज जाने वाले web प्रिष्टो की क्या extension होती है, तो यहाँ पर जो c answer है, option 3 रहेगा, एक और दो दोनो, html और dot htm, कहीं बार जो है, यह जो html जो दिया गया है, इसकी full form जो exam में पुछ ली जाती है, तो इसकी, जो full form है, hyper text markup language जो है, इसकी full form रहेगी, next रहेगा, उस तर यह भासा, तो यह जो उस तर यह भासा है, hll इसमें liquid program क्या कहलाते हैं, तो इसमें जो liquid program में, यह source program कहलाते हैं, राइट answer option, एक रहेगा, और जो hll जो होता है, इसकी full form होती है, high level language अतार्थ उस तर यह भासा, next रहेगा, document में लिखे, text को दाई तरफ से select करने के लिए, इन में से कौन सी की का प्रियोग किया जाता है, अगर आपको text को select करने के लिए, इन में से कौन सी की का प्रियोग किया जाएगा, तो इसके लिए shift plus यह जो arrow का जो निशान है, इसका प्रियोग किया जाता है, next रहेगा, इन में से परस्तूती करन की, वीबिन स्लाइडों की जो बारी रूप रेखा है ये होती है तो ये रहेगी आउटलाइन भाग यहाँ पर जो राइट एंसर ओप्शन थिरी रहेगा आउटलाइन भाग जो है इसमें परस्तूतिकर्ण की वीबिन स्लाइडों की बारी एक रूप रेखा होती है नेक्स्ट हैगा HTML भासा के जो प्रोग्राम उनको रन करने के लिए इन में से कौन से सफ्ट्वेर का प्रयोग होता है तो यह जो HTML के जो प्रोग्राम होंगे उनको रन करने के लिए इन में से जा कौन सफ्ट्वेर का प्रयोग होगा तो यह रहेगा इंटर्नल एक्स्प्लोलर राइट एंसर रहेगा ओप्षन 3 नेस्ट है MSWord की जो विंडो है इसको दो या दो सेदिक भागों में बाढ़ने की जो विद्धी है इसे क्या कहा जाता है वेर वेर इपोटेंट कोशन रहेगा तो अगर हम इसे दो बागों में बाढ़ना चाते हैं तो इसे जहाँ सप्लिट विंडो कहते हैं तो यहां पर जो राइट एंसर ऑप्षन 3 जाया रहेगा सप्लिट विंडो नेक्ट हैगा OSI मोडल की इन में से लेयर होती है तो इन में से कितनी लेयर होती हैं यह रहेंगी, सायायर नहीं आप चलेगा option एक Next question है कि है है प्रफकी एक डिवाइस ca जो हब है एक इन में से किस प्रेकार की एक डिवाइस है तो यह रहे गी active डिवाइस to ह Side एक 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 डिवाइस है नेक्स है deixa document है जो font size है उसको बढ़ाने के लिए इन में से कौन सी की का प्रियोग किया जाता है तो इसके लिए control प्लस shift जो की होती है इसका प्रियोग इसके लिए किया जाता है नेक्स एक सुचनाओं को पंक्ति वैस्तम के रुप में व्यस्तित करने को क्या कहा जाता है तो इस सुचनाए जो होती है उनको पंक्तियास्तम के रुप में वैस्तित करने को इन में से क्या कहा जाता है उसे हम table कहते हैं right answer option 3 next एगा text को double underline करने के लिए इन में से किस का प्रियोग किया जाता है तो control shift plus d button को अगर हम एक साथ प्रेस करेंगे तो यह text को double underline करने के लिए प्रियोग होता है next एगा slide show में जो पिछली जो slide house पर जाने के लिए इन में से किस button का प्रियोग किया जाता है तो इसके लिए page आप जो कुझी होती है इसका प्रियोग होता है next question है इन में से किस scroll bar का प्रियोग विंडो में नीचे की और चीपी होई सामगरी को देखने के लिए प्रियोग किया जाता है तो यहाँ पर जो right answer है यह option 2 रहेगा उर्धाव अधर तो यह जहाँ स्क्रोल बार का प्रियोग इसमें जाए विंडो में नीचे की और जो चीपी वी सामगरी होती है उसको देखने के लिए किया जाता है नेक्स्ट कोशन हैगा नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर जो यह नॉर्मलाइजेशन जो होता है यह क्या होता है इसे हम जह है रिलेशन डाटाबेस की डिजाइनिंग करते समयापड़ों के डिजिटल सुमू से स्माल स्टेवल डाटा स्टेक्शर उत्पुन करने की जो प्रिकिरिया यह नॉर्मरलाजेशन कहलाती है तो सी अंसर ओप्शन ए रहेगा किस व्यू में आप किसी परस्तूतिकर्ण की स्लाइडों को करम में लगा सकते हैं तो यह रहेगी स्लाइड शोर्टर व्यू राइट अंसर ओप्शन टू नेक्ट कुशन है स्लाइड शो को स्माप्ट करने के लिए इन में से कौन से बटन का प्रियोग किया जाता है स्लाइड शो को स्माप्ट करने के लिए किस बटन कौन से कौन्जी जो होती है इसका प्रियोग किया जाता है तो इसके लिए इन सभी जो कुझियों का प्रियोग होता है X X कुझी Ring कुझी Ctrl, Plus, Break तो ये सभी जा कुझियों का प्रियोग इसके लिए होता है Next रहेगा कर्शर वाले चीन को हटाने के लिए Keyboard की किस कुझि का प्रियोग किया जाता है तो इसके लिए Delete जो कुझी होती है उसका प्रियोग किया जाता है Next question हैगा Hard disk में VBIN प्रोग्रामों की Drives की बहुत क्या थूर्टियों की जाच करने ठीक देंसे करने के लिए Windows में एक प्रोग्राम जाए अप्लावद होता है इसे क्या कहते हैं इसे हम Scan disk कहते है Right answer रहेगा Option 1 Next है Drum Printer यहाँ पर जो Drum Printer है यह किस प्रकार के Printer का एक उदान है Very very important question है Drum Printer यह किस प्रकार के Printer का एक उदान है तो यह रहेगा Line प्रकार के Printer का तो यहाँ पर जो Right answer रहेगा Next question है MS Word में जो Picture इंसर्ट करने के लिए इन में से कौन सी जो स्विधाई यह उपलब्द होती है तो यह सभी स्विधाई उपलब्द होती है Clip Art भी होता इसमें Picture भी और From File भी जो है उसमें होती है Next रहेगा इन में से कौन सा एक Software है जिसके द्वारा वीडियो और और सीडी को चलाया जाता है तो यहाँ पर यह कौन सा Software है जिसके द्वारा वीडियो और जो और सीडी है इसको चलाया जाता है तो इसे MPG Player कहते हैं Right answer option एक Next रहेगा यह जो font page जो होते हैं इसमें बनने वाले document की HTML को देखने के लिए इन में से किसका प्रियोग किया जाता है तो इसके लिए reveal जो tag होते है इसका प्रियोग किया जाता है Right answer रहेगा option एक Next रहेग कंप्यूटर में bus से आभी प्राए तो कंप्यूटर में जो यह bus जो होती है इससे क्या अतात पर यह होता है इसको हम data bus कहते है राइटन से रहेगा option फोर एक दोस्तों USB होता है universal serial bus जो इसका फुल पर होती है तो यहां पर यह bus जो रहेगा डाटा बस next है इन में से कौन सा कथन disc copy के स्वंध में सत्य है तो disc copy के स्वंध में इन में से कौन सा सत्य है तो यह रहेगा option 2 disc copy कभान का प्रयोग डोस्थ में होता है नेक्स्ट एगा वायरस तो यह वायरस जो होता है इसका जो विस्तारी तुरूप या जो आप फुल फॉर्म है यह भी कह सकते हैं तो यह क्या होती है तो इसका हम वर्चियल इन्फोर्मेशन इस उर्सिज अंडर साइज जो कहेंगे तो यहांपर जो रैटन सरे यह अप्शन टू रहÏगा। नेक्स्ट है इनमें से कौन सी जो एक उस तरह बासा कोबोल इंफ फोर्टरॉन का समячरन है। तो यह COBOL और जो FORTRON जो होती है इनका जो सम मिशन है ये कौन सा रहेगा ये होती है PL बटे एक राइटन सा रहेगा option 4 दोस्तों कई बार जाए ये जो COBOL जो दिया गया है इसकी full form जा एक्जाम में पूछ लिजाती है तो इसकी जो full form है common business oriented language जो है full form रहेगी और ये जो FORTRON जो दिया गया है इसकी full form होती है formula translator नेक्स्ट है सबस्यादिक programming कठिन है तो यहाँ पर जो सबस्यादिक programming इन में से कौन सी कठिन है तो ये रहेगी machine में कि नेक्स्ट के इन वेसे कौन सा जो ूडुफन है ये टॉंगल बॉटन नहीं है तो यहाँ पर टॉंगल ये नहीं है तो यह कौन सा होता है इसको जैए रहेगा यहां पर write agen sir option five इन में से कोई नहीं नेक्स्ट आप बेसिक सर्वादिक उप्युक्त है तो यहां पर जो बेसिक इन में से सबसे अधिक किसके लिए उप्युक्त है तो यह रहेंगे अप्शन 3 एक और दो के लिए अथार्थ टाइम सेरिंग सिस्टम के लिए और माइक्रो कम्प्यूटर में प्रियोग है तू नेस्ट एगा इन में से कम्प्यूटर को यह कहते हैं कि अपने कंपोनेट्स को कैसे उप्योग किया जाए तो राइट एंसर ऑप्शन 4 एगा ओपर करता है तो कम्प्यूटर सिदे इन में से किस के साथ जाए संप्रक करता है तो यहां पर जो सी एंसर ऑप्शन एक रहेगा हर ड्राइव के साथ नेस्ट एगा इन में से कौन सा जाए एक मिलेन बाइट री पर जैंट करता है तो यहां पर जो एक मिलेन बाइट से हैं इन में से यह कौन सा दिखाता है तो यह रहेगा मेगा बाइट सबसे छोटी जो किलो बाइट होती है उससे बड़ी एमबी होती है उससे बड़ी जी भी उससे बड़ी टी बी और उससे भी बड़ी जो है पी भी होती है पीटा बाइट नेक्स्ट एगा data store करने और गणना करने के लिए computer पर number system का अपयोग करते हैं तो इन में से कौन से number system का जो आइसके लिए अपयोग करते हैं तो यह जो binary जो होते हैं binary number का अपयोग करते हैं 0 और 1 जो आइए binary number होते हैं टो डाटर स्टाउर करने और गर्णा करने के लिए computer जय वाइन नंबर सिस्टम क व्योग करते हैं नेट्स नीगा computer के द्वारा सूचना में प्रोसेस किया जाता है याःट्स नेगा cpu के लिए गनीतिय गर्णा यहाँ पर जो cpu जो होती है central processing unit तो इसके लिए गणितिया गणना इनमें से कौन करता है तो ये ALU करता है और je ALU जो कहें बार एकजामिस की जो फुलपरम जाती है तो ALU की जो फुलपरम है ये Hurricane Logical Unit जा इसकी फुलपरम रहेगी तो ALU जो है CPU के लिए गणितिया गणना करता है नेश्ट एगा यहां प्रवाईवी रूप से कंप्यूटर का दिमाग है तो यहां पर यहां प्रवाईवी रूप से कंप्यूटर का दिमाग जहां होता है इसे हम क्या कहते हैं इसे हम CPU कहेंगे Central Processing Unit CPU को जब कम्प्यूटर का मस्तिस कहा जाता है Next एगा कौन सा इन में से एक हर्डवेर का उधारन है तो हर्डवेर का जो ये जो electronic light bulb जो दिये गए सोरी राइट अंसर जो option 3 रहेगा कम्प्यूटर से लगा हुआ जो mouse है ये एक हर्डवेर का उधारन है और हर्डवेर वहता है जिसे हम हाथ से चूँ सकते हैं Next एगा अलग-अलग instruction के लिए अलग-अलग keys प्रियुक्त कर इन में से कौन सा ओपकार्ण सुचन के आधान परदान के कार्ण उपलग कराता है तो इसे कहेंगे हम key board Next है इस प्रकार की memory को समान जाता है temporary या volatile memory कहा जाता है तो ये क्या होती है ये होती है RAM, random access memory और ROM होती है read only memory तो ये जो RAM जो होती है ये एक प्रकार की temporary या volatile memory होती है Next है computer memory में एक गलती तो यहां पर जो computer जो memory है इसमें गलती होती है इसे क्या का जाता है इसे हम एक bug कहते है Next रहेका इन में से क्या जो है एक system software नहीं है तो इन में से कौन सा एक system software का उदान नहीं है तो ये जो MS word जो है ये system software का उदान नहीं है operating system compiler interpreter जो है यह operating system जो होता है OS इसके उधान है next नेगा memory की बंडान किसमता किस में मापी जाती है where very important को सलाएगा memory की जो बंडान किसमता है यह किस में मापी जाती है तो यह इन सभी मापी जाती है byte में, kilobyte में, megabyte में next question नेगा keyboard की किस कुझी को दबा कर input को computer में बेज़ा जाता है तो यह रहेगी inter kunji keyboard की जो inter kunji होती है उसे दबा कर input को computer में बेज़ा जाता है next question नेगा इन मेंचे कौन से memory अनिवारिया नहीं है तो यहां पर कौन सी मेमोरी होती है जो अनिवारिया नहीं है तो यह इन में से कोई सी नहीं राइट एंसर ओप्शन फॉर तो दोस्तों यह थे हमारे आज के कंप्योटर से समधित कुछ मेहताफून कोशन जाब के आगे आने वाले एकजाम के लिए मेहताफून आगे और दोस तुमार सातन तक बनेने के लिए धन्यवाद है